नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel YK online education में। उम्मीद है आप सब लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपनी पढ़ाई में व्यस्त होंगे। दोस्तों माफ़ी चाहूँगे, काफ़ी दिनों से रेगुलर वीडियोस नहीं आ पाए हैं थोड़ी व्यस्तता के कारण। तो आज हम फिर से स्वागत कर-, करते हैं आपके अपने चैनल में। आज हम पढ़ने वाले हैं uttarakhand Sahitya और उसके अंतर्गत जैसे मैंने पिछले कई वीडियोस में भी आपको uttarakhand Sahitya में लीलाधर जगूड़ी जी को पढ़ाया था और मनोहर श्याम जोशी जी को, शेखर जोशी, मंगलेश डबराल और भी अन्य कई साहित्यकारों को पढ़ाया था। क्योंकि मैं हमेशा कहती हूँ कि आप uttarakhand Sahitya ज़रूर पढ़िए, क्योंकि उत्तराखंड के जितने भी एग्ज़ाम्स हैं कहाँ से आपके पास प्रश्न बनेंगे ये आप कह नहीं सकते। तो uttarakhand Sahitya इसलिए ज़रूरी भी हो जाता है। और यदि आप टीजीटी पीजीटी यानी LT लेक्चरर की तैयारी कर रहे हैं तब भी आपके लिए ये uttarakhand Sahitya पढ़ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि कौन सी रचना आपके पास पूछी जाएगी आ, ये आ, हम हमारे लिए जानना बहुत ज़रूरी हो जाता है। ठीक है, तो चलिए बढ़ते हैं आगे। यदि आपने अभी तक चैनल को subscribe नहीं किया है तो कर लीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलिए। आज हम बात करेंगे CharuChandra Panday, बहुत ही महत्वपूर्ण ये साहित्यकार रहे हैं uttarakhand Sahitya के अंतर्गत। तो आज इनके बारे में हम पढ़ेंगे, बहुत लंबा इसे नहीं खींचेंगे क्योंकि अगर हम पढ़ना चाहें तो काफ़ी कुछ है, जीवन परिचय बहुत लंबा चौड़ा हो जाएगा, लेकिन हम सिर्फ वही चीज़ें देखेंगे जो आपके एग्ज़ाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। ठीक, तो चलिए सबसे पहले देखिए, इनका जो जन्म है वो अल्मोड़ा में 23 मार्च 1923 ईस्वी को हुआ था। ठीक, तो ये आपको ध्यान रखना है, कई बार पूछ लिया जा सकता है। दूसरी बात हमें ध्यान रखनी है, इनकी जो रचनाएं जो मैंने यहाँ पर इम्पोर्टेंट हाईलाइट की है, मैंने सिर्फ यहाँ पर वही चीज़ें ली हैं जो आपकी परीक्षाओं में पूछी जा चुकी हैं या पूछी जा सकती हैं। ठीक है, तो आप इनको ऐसे ही नोट डाउन करिए। देखिए कहानी है इनकी पंचक्की, गरीब की होली, यौवन का बलिदान। तो बहुत महत्वपूर्ण इनकी कहानियां हैं, आप ध्यान रखिएगा, है ना, क्योंकि अब देखो ग्रुप सी में भी ऐसी रचनाएं अब पूछी जाने लगी हैं और आपको ये ज़रूर पढ़नी चाहिए। ठीक, देखो अन्य इनकी पुस्तकों की अगर हम बात करें तो इन्होंने देखो कुमाऊनी कवि गौरदा का काव्य दर्शन, तो देखो जो कुमाऊनी कवि गौरदा जिनका उपनाम है और गौरी दत्त पांडे जिन जिन्हें हम कहते हैं, उनको भी अलग से वीडियो में हम उनके बारे में भी जानेंगे। तो जो कुमाऊनी कवि गौरदा है उनके काव्य दर्शन पर इन्होंने एक पुस्तक लिखी है। ठीक, दूसरी है अंगवाल। अंगवाल बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, कई बार पूछी भी जा चुके हैं। अगर हम बात करें लेक्चरर 2018 की, तो ये रचना I think पूछी गई थी, अंगवाल किसकी रचना है, तो चारुचंद्र पांडे, आपको ध्यान रखना है। ठीक है, छोड़ो गुलामी खिताब, तो ये भी ध्यान रखना है, ये स्टार बना रखे हैं ना, तो ये इसीलिए बना रखे हैं कि ताकि आपको ये ध्यान रखने हैं। ठीक है, इंपॉर्टेंट है। गीता का कुमाऊनी में अनुवाद किसने किया था, तो गौरदा सॉरी चारुचंद्र पांडे ने किया था। ठीक, ध्यान रखना। तारदा खयाम, तो तारदा खयाम जो तारा दत्त गैरोला हैं उनके उन, उनकी रचनाओं का भी इन्होंने संकलन किया है, जिसका नाम है तारदा खयाम। ठीक, तो ये थे चारुचंद्र पांडे। बहुत ज़्यादा यहाँ से नहीं है, बस आपको इनकी रचनाएं याद रखनी है और काफ़ी इंपॉर्टेंट रचनाएं हैं जो कि पूछी ली जा सकती हैं। ठीक है, तो ये थे हमारे चारुचंद्र पांडे। uttarakhand Sahitya के अंतर्गत हमने आज एक अन्य साहित्यकार को जाना। उम्मीद है आप लोगों को ज़रूर इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, अच्छा लगा होगा, हेल्पफुल लगा होगा। जो भी आपका इस सेशन से संबंधित जो भी कमेंट हो, जो भी क्वेरीज हो, जो भी प्रश्न हो, आप मुझे नीचे इनबॉक्स में लिखना ज़रूर बिल्कुल भी ना भूलिएगा। तो चलिए अगले वीडियो में फिर से आपसे किसी अन्य साहित्यकार के साथ या किसी अन्य टॉपिक के साथ मुलाकात होगी। तब तक के लिए आप पढ़ते रहिए, अपना और अपनों का ध्यान रखिए। नमस्कार।